Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मध्य प्रदेश असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम 2024 के क्लासेस में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां पर हम लोग पेपर वन का प्रिपरेशन कर रहे हैं और एग्जाम डेट कब है, 9 जून 2024। तो पेपर वन में हम लोग पेपर वन के यूनिट वन और यूनिट वन में क्या है, मध्य प्रदेश जीके। तो मध्य प्रदेश जीके में आर्ट एंड कल्चर का बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन, मध्य प्रदेश के प्रमुख मंदिर, जो प्रसिद्ध मंदिर है मध्य प्रदेश के, उसके बारे में जानना है हमें, Famous Temple of Madhya Pradesh. और इसको हम लोग तीन कर सकते हैं कैटेगरी में देखेंगे, निर्माणकर्ता, अवस्थिति और विशेषता। यानी इसका निर्माण किसने कराया, कहाँ लोकेटेड है और इसकी क्या विशेषता है, इन तीनों कैटेगरी में देख लेंगे। क्योंकि इस प्रश्न पूछने के जो तरीके हैं बस ये तीन ही हैं, है ना। ये मंदिर कहाँ है या ये विशेषता किस मंदिर के है, वही प्रश्न पूछा जाता है। तो ये टॉपिक रहेगा प्रमुख मंदिर मध्य प्रदेश के। और यहाँ देखिए मंदिर का नाम, दूसरा उसका लोकेशन, तीसरा उसका विशेषता। तो सबसे पहले लक्ष्मी नारायण मंदिर, मंदिर का नाम क्या है, लक्ष्मी नारायण मंदिर। यानी किसका मंदिर हो गया, श्री विष्णु जी का। और ये कहाँ पर है, भोपाल में है। बिरला परिवार द्वारा बनाया गया था। जो बिरला परिवार है, टाटा बिरला जिसको हम लोग बोलते हैं, उद्योगपति बिरला परिवार, तो बिरला परिवार के द्वारा इसे बनाया गया था। कहाँ पर है, भोपाल में। माता रेणुका मंदिर, ज़्यादा आपसे लोकेशन पूछा जाएगा ना, माता रेणुका मंदिर किस शहर में है, तो माता रेणुका मंदिर आपका भिंड में है, मध्य प्रदेश के भिंड में। यहाँ किसकी प्रतिमा है, भगवान परशुराम की माता रेणुका का सिर कटा मंदिर है। रेणुका का सिर कटा मंदिर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और फैक्ट भी देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिक फैक्ट आपको लग रहा होगा। माता रेणुका मंदिर कहाँ है, भिंड में। और यहाँ पर क्या है, जो भगवान परशुराम थे उसकी माता रेणुका का सिर कटा हुआ मंदिर है, है ना, माता रेणुका मंदिर। वन खंडेश्वर मंदिर, वन खंडेश्वर मंदिर ये भी आपका भिंड में है। पृथ्वीराज चौहान द्वारा ग्यारह सौ पचहत्तर में इसका निर्माण किया गया। तो वन खंडेश्वर मंदिर कहाँ है, भिंड में। निर्माण किसने कराया, तो पृथ्वीराज चौहान ने। कब किया, ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट विश्वनाथ मंदिर, अगला जो मंदिर है इसका नाम क्या है, विश्वनाथ मंदिर, खजुराहो में है। राजा धंग देव वर्मन द्वारा निर्मित, राजा धंग देव वर्मन द्वारा निर्मित। तो विश्वनाथ मंदिर कहाँ है, खजुराहो में। और खजुराहो में जो विश्वनाथ मंदिर है इसका निर्माण किसने कराया था, तो धंगदेव वर्मन या राजा धंग भी कहीं कहीं मिल जाएगा आपको, पूरा नाम नहीं भी रहता है। अगला है लक्ष्मण मंदिर, लक्ष्मण मंदिर, तो लक्ष्मण मंदिर कहाँ है, खजुराहो में। यहाँ भगवान विष्णु को समर्पित चंदेल राजा द्वारा, चंदेल राजा यशोवर्मन द्वारा निर्मित भगवान विष्णु का मंदिर है ये। लक्ष्मण मंदिर किसका है, भगवान विष्णु का मंदिर है। और यह चंदेल राजा यशोवर्मन ने बनाया था इसे। चंदेल राजा यशोवर्मन ने कौन सा मंदिर बनवाया था, लक्ष्मण मंदिर। कहाँ है, खजुराहो में। चलिए अगला है चौंसठ योगिनी मंदिर, चौंसठ योगिनी मंदिर जो कि जबलपुर में है। चौंसठ योगिनी मंदिर कहाँ है? मध्य प्रदेश के जबलपुर में। इसका निर्माण कलचुरी वंश के शासकों ने कराया था। तो चौंसठ योगिनी मंदिर का निर्माण किसने कराया था? कलचुरी वंश के शासकों ने कराया था। अगला है धूमावती मंदिर। धूमावती मंदिर यो है दतिया में। यहाँ पर क्या है? पीताम्बर शक्तिपीठ के प्रांगण में स्थित है। पीताम्बर शक्तिपीठ के प्रांगण में स्थित है यह मंदिर, धूमावती मंदिर दतिया में। तो पीताम्बर शक्ति समझ रहे हैं, जैन धर्म की दो शाखाएं थी, श्वेतांबर और पीताम्बर। तो पीताम्बर जो है, पीताम्बर शक्तिपीठ उसी के प्रांगण में यह स्थित है धूमावती मंदिर, जो कि मध्य प्रदेश के दतिया में स्थित है। और हाँ, ये पीताम्बर है, श्वेतांबर और दिगंबर होता है। आपसे माफ़ी चाहूँगा, जैन जो जैन धर्म होता है ना, उसके दो रूप है, कौन? श्वेतांबर और दिगंबर। तो यहाँ पीताम्बर है, तो ये शक्तिपीठ के रूप में है, ये जैन धर्म दिगंबर नहीं है ना। तो धूमावती मंदिर कहाँ है? दतिया में। और दतिया में कहाँ? दतिया में पीताम्बर शक्तिपीठ जो है, दतिया में पीताम्बर शक्तिपीठ भी कहाँ ये पूछ पूछा सकता है। तो पीताम्बर शक्तिपीठ दतिया में है और उसी प्रांगण में धूमावती मंदिर है। धूमावती मंदिर पीताम्बर शक्तिपीठ में। अगला है सिद्धेश्वर मंदिर। सिद्धेश्वर मंदिर कहाँ है? खंडवा में। यहाँ ओंकार पर्वत पर अवस्थित है। तो सिद्धेश्वर मंदिर कहाँ पे स्थित है? खंडवा। खंडवा में भी कहाँ? ओंकार पर्वत पर, यानी ये पर्वत पर स्थित मंदिर है। सिद्धेश्वर मंदिर ओंकार पर्वत पर स्थित मंदिर है, जो कि खंडवा में पड़ता है। अगला है ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग। अगला मंदिर आ गया आपका ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग, जो खंडवा में है। यह बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। हिंदू धर्म के अनुसार ये ज्योतिर्लिंग भगवान शिव के कितने हैं? बारह हैं। तो बारह ज्योतिर्लिंग में से एक ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग है, जो कि खंडवा में स्थित है और यह बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। बहुत ही धार्मिक दृष्टिकोण से हिंदू धर्म के लिए इम्पोर्टेंट है ये ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग। कहाँ है? खंडवा में, और यह बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। अगला है भदवा माता मंदिर। भदवा माता मंदिर ये कहाँ है? भदवा माता मंदिर आपका नीमच में है। मंदिर के सामने ज्योति जलती रहती है। किस मंदिर के सामने हमेशा ज्योति जलती रहती है? तो भदवा माता मंदिर में, जो कि आपका नीमच में स्थित है। ये हो गया भदवा माता मंदिर। अगला चलिए, इसी से मिलता है जो नाम है भद्द माता मंदिर। अगला कौन है? भद्द माता मंदिर।
भद्र माता मंदिर, यह भी नीमच में है। यहाँ आरोग्य तीर्थ नामक बावड़ी पाई जाती है। आरोग्य तीर्थ, यहाँ जाने के बाद कहा जाता है कि लोग निरोग हो जाते हैं, उनका जो रोग है, रोग पीड़ा खत्म हो जाता है, इसीलिए यहाँ पे नाम भी दिया गया है आरोग्य तीर्थ। लोग वहाँ जाते हैं और जो बीमार लोग होते हैं उसको वहाँ पे रखा जाता है और कहा जाता है कि वो माता रानी की कृपा से ठीक हो जाते हैं। तो भद्र माता मंदिर कहाँ है? नीमच में। और यहाँ की विशेषता क्या है? यहाँ आरोग्य तीर्थ नामक बावड़ी पाई जाती है। चलिए अगला है भोजेश्वर मंदिर। अगला कौन सा मंदिर है? भोजेश्वर मंदिर। नाम से स्पष्ट है, राजा भोज द्वारा बनाया गया था। कब? ग्यारहवीं सदी में। और ये कहाँ है? रायसेन में। भोजेश्वर मंदिर कहाँ है दोस्तों? रायसेन में। और किसने बनाया था? राजा भोज द्वारा ग्यारहवीं सदी में। अगला है मंगलनाथ मंदिर, यह आपका उज्जैन में है। मंगलनाथ मंदिर कहाँ है? उज्जैन में। इसे सिंधिया राजघराने द्वारा पुनर्निर्मित किया गया था। मध्य प्रदेश का जो सिंधिया राजघराना है उन्होंने इसको पुनर्निर्मित किया था, मंगलनाथ मंदिर, जो कि उज्जैन में स्थित है। अगला है महाकालेश्वर मंदिर। मध्य प्रदेश का कहा जाए तो सबसे इम्पोर्टेंट मंदिर, सबसे महत्वपूर्ण मंदिर कौन है? महाकालेश्वर मंदिर, जो कि उज्जैन में है। यह भी शिव के बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। यह शिप्रा नदी के किनारे स्थित है। कभी कभी इसलिए मैंने शिप्रा नदी डाल दिया क्योंकि बहुत बार पूछा गया उज्जैन किस नदी के किनारे है, शिप्रा नदी, या ना उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर किस नदी के किनारे है, तो शिप्रा नदी। इस प्रकार के प्रश्न आए हुए हैं। तो दो ज्योतिर्लिंग अभी आपने देख लिया, एक ओंकारेश्वर और दूसरा महाकालेश्वर, जो ये उज्जैन में है महाकालेश्वर, और यह भी बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। और उज्जैन किस नदी के किनारे? शिप्रा नदी के किनारे। चलिए आगे, द्वारकाधीश भोपाल मंदिर। द्वारिकाधीश भोपाल मंदिर यह भी उज्जैन में है और यहाँ दौलत राव सिंधिया की पत्नी वाइजाबाई द्वारा निर्मित है। दौलत राव सिंधिया की जो पत्नी थी वाइजाबाई, उन्होंने बनाया था द्वारकाधीश भोपाल मंदिर को, जो कि उज्जैन में है। अगला है खजुराहो मंदिर, यह छतरपुर में है। यूनेस्को द्वारा शामिल किया गया मध्य प्रदेश का पहला मंदिर या स्थल। यूनेस्को ने जो विश्व का धरोहर स्थल में इसे शामिल किया है और यूनेस्को द्वारा मध्य प्रदेश का पहला मंदिर है ये, जिसे यह पहला स्थल है जिसे कि अपना यूनेस्को ने अपने विश्व धरोहर में शामिल किया है, खजुराहो मंदिर को, जो कि छतरपुर में स्थित है। अगला है कंदरिया महादेव मंदिर। कंदरिया महादेव मंदिर यह भी खजुराहो में है। भगवान शिव भगवान शिव शिवलिंग रूप में स्थापित हैं। चंदेल राजा विद्याधर द्वारा इसे निर्मित किया गया है। तो कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ हो गया? ये भी खजुराहो में है। यहाँ भगवान शिव का शिवलिंग स्थापित है और चंदेल राजा विद्याधर ने कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण कराया था। तो ये था साथियों आप सभी के लिए mp gk का इंपॉर्टेंट क्लास, जहाँ पे हम लोग ने फेमस टेम्पल्स ऑफ मध्य प्रदेश के बारे में जाना और इससे जुड़े हुए जो भी प्रश्न बन सकते हैं उसके बारे में डिस्कस किया। मिलते हैं कल एक नए क्लासेस में, और ये क्लासेस टिल एग्जाम तक लगातार चलेगी। आप भी चाहते हैं क्लासेस को करना, हमारे साथ जुड़कर बिल्कुल फ्री में आप MP assistant professor paper 1 की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। और यहाँ पर कोई फीस पेमेंट नहीं है, बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लें ताकि क्लासेस की वीडियो अपलोड होते ही आप तक नोटिफिकेशन जाए, आप क्लासेस कर सकें। Thank you, thank you very very much for watching this video and connect with exam fighter number 1।